मित्रों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर कोई इंसान brahmacharya का पालन कर देता है अपने युवावस्था में तो उसको कैसे कैसे लाभ मिलते हैं, और इसी के ठीक विपरीत अगर कोई इंसान brahmacharya का नाश कर रहा होता है तो उसको आगे जाकर कितना कुछ झेलना पड़ता है। सब कुछ कवर करूंगा आज की इस वीडियो में। सबसे पहले आपके फायदे के बारे में बात करते हैं, आपको क्यों करना चाहिए brahmacharya का पालन। देखो, brahmacharya की जो दिनचर्या है ना, उसका जो सबसे पहला लाभ होगा वो होगा शारीरिक, और फिर जो आखिरी चरम है वह है आध्यात्मिक प्रगति। ऋषियों ने तो यहाँ तक कहा है कि जो इंसान संकल्प ले लेता है brahmacharya का, उसी दिन से उसको लाभ मिलने शुरू हो जाते हैं। अगर कोई इंसान सही मायने में ईमानदारी से brahmacharya पालन कर लेना, वो भी सिर्फ तीस दिनों तक, यानी कि ऐसा इंसान जल्दी थकेगा भी नहीं और brahmacharya पालन करने वाला इंसान जल्दी बीमार भी नहीं पड़ सकता, क्योंकि अगर आप brahmacharya का पालन कर रहे हो वो सर्वोत्तम तरीका है जीने का। ऐसे में आज की इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर आप अपना नाम लिखें और कमेंट करके बताएं कि मैं brahmacharya का पालन कर रहा हूं, चाहे कुछ भी हो जाए, अब मैं नहीं रुकने वाला। और इसके साथ साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना दोस्त, क्योंकि यहां पर आपको सिर्फ और सिर्फ जेन्युइन वीडियोस मिलती है brahmacharya और फिटनेस रिलेटेड। दोस्त, अगर आपने मन लगाकर brahmacharya पालन कर लिया ना, आप किसी के ऊपर भी एक गहरा प्रभाव छोड़ पाओगे और आपका भाई आपको ऐसे ही नहीं जाने देगा। brahmacharya नाश के जो जो नुकसान झेलने होते हैं इंसान को, वो सुनकर जाना, क्योंकि वो सबसे ज्यादा जरूरी हिस्सा है इस वीडियो का। देखो, जिसने भी brahmacharya का नाश किया है वो थोड़ा सा भी कष्ट सहन नहीं कर पाएगा। बुद्धि मंद पड़ जाती है और स्वभाव अंदर से चिड़चिड़ा हो जाता है। और जो लोग मनोरंजन के लिए brahmacharya का नाश कर रहे हैं, भाई किसी दिन इनकी ही जिंदगी मनोरंजन बन जाएगी और जिंदगी फिर इनके मजे ले रही होगी। मेरे दोस्त, मुझे आपसे बहुत ज़्यादा उम्मीद है, इस वीडियो को brahmacharya के प्रचार के लिए दस लोगों तक पहुंचा दे, बस इतना आप करें, बाकी हम सब मिलकर एक साथ हैं और इसी तरह brahmacharya का पालन करते रहेंगे।